स्वशासन ये एक महार का उतना ही जन्मसिद्ध अधिकार है जितना कि एक ब्राह्मण का, और जब तक इस विचार भाव का स्वीकार नहीं होता, हिंदुस्तान को स्वशासन मिलने की संभावना नहीं। जिस स्वराज में पिछड़ी जातियों को मूलभूत अधिकार नहीं मिलते, वो सही स्वराज नहीं होगा, वो एक नई गुलामी होगी। एक महार।
ओह, कितना प्रभावशाली विधान है। दीवान साहब, आप जानते हैं इस पत्र का अनामक लेखक कौन है?
नहीं your highness.
Doctor Ambedkar. Dattoba Pawar ने मुझे बताया। Dr. Ambedkar एक पाक्षिक पत्रिका शुरू कर रहे हैं और उन्हें कुछ मदद की जरूरत है।
हाँ your highness, <laughs> मैं मानता हूं कि आप वर्ण व्यवस्था की अनिष्ट प्रथा को मिटाने और नीची जाति वालों को ब्राह्मणों और पुजारियों के अन्याय से मुक्त कराने की जो कोशिश कर रहे हैं वो है तो बहुत साहसपूर्ण, फिर भी हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए।
नहीं दीवान साहब, हमें हर तरह से Dr. Ambedkar का उत्साह बढ़ाना चाहिए, हर तरह से। हम मदद करेंगे उनके पाक्षिक मूक नायक की। मूक नायक, वंचित जगत का नायक।
किती किती सांगू तुला, किती किती सांगू तुला ग, किती किती सांगू तुला ग, किती किती सांगू तुला ग, किती किती सांगू तुला, ना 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 ना।
शिवतरकर, लिखो। हिंदुस्तान भेदभाव का घर है। हिंदू समाज कई मंजिली इमारत जैसा है जिसमें ना तो दरवाजे हैं और ना ही सीढ़ियां। जो जिस मंजिल पर पैदा हुआ है उसे उसी मंजिल पर मरना है।
इस मानगांव परिषद ने मुझे विश्वास दिलाया है कि आपको अंबेडकर के रूप में अपना उद्धारक मिल गया। मुझे भरोसा है ये आपकी बेड़ियां तोड़ डालेंगे। इतना ही नहीं, वो समय आएगा, मेरा मन मुझे कहता है, जब अंबेडकर इस देश के अग्रणी और महान नेताओं में गिने जाएंगे। अंबेडकर, ओ अंबेडकर,
रमा, कौन हो सकता है?
ओ अंबेडकर।
लगता है shahu maharaj हैं।
चलो ऊपर ही चलते हैं।
जी।
नमस्ते महाराज, बैठिए।
अंबेडकर, हाँ, एक कप तुम्हारी स्पेशल चाय मिलेगी बहन ramabai.
रामू, चाय।
यह बात बिल्कुल सच है कि हर महान आदमी के पीछे एक स्त्री होती है, रमा बहन जैसी। तुम भाग्यशाली हो अंबेडकर। हाँ, पढ़ाई के लिए लंदन जा रहे हो ना, मेरी छोटी सी भेंट, खोलिए उसे।
धन्यवाद।
बहुत अच्छे। तो चले, मूकनायक ऑफिस जो जाना है।
रामू, मैं समझ सकता हूं तुम बहुत दुखी और अकेली हो जाओगी, लेकिन मुझे मेरी पढ़ाई पूरी करनी है। सिर्फ 2 ही साल की तो बात है। हाँ रामू।
चलो भाई चलो।